दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel CrazyGyaan पर। तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को आपके फ़ोन में दो ऐसी सेटिंग के बारे बताने वाला हूँ, जिस सेटिंग का इस्तेमाल करके अगर आपका फ़ोन कहीं पर भी चोरी हो जाता है या फिर खो जाता है ना तो आप अपने फ़ोन को बिना पुलिस की मदद से चुटकियों में ढूंढ सकते हैं और पता कर सकते हैं कि आपका फ़ोन इस टाइम यहाँ पर है। दोस्तों, आजकल क्या होता है, हमारे फ़ोन काफ़ी महँगे हो गए हैं और चोरी हो जाता है ना तो उसके बाद हमारा तो दिमाग ही खराब हो जाता है। इसलिए इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को आपके फ़ोन में जो सेटिंग बताने वाला हूँ, जो ट्रिक बताने वाला हूँ, इसे आप अपने फ़ोन में ज़रूर से करके रखिएगा, क्योंकि कल को ऐसा ना हो कि आपका जो महँगा वाला फ़ोन है कोई चोरी कर ले या फिर कहीं पर खो जाए और उसके बाद आप पछताओ कि काश ये सेटिंग में कर लेता तो मैं अपने फ़ोन को ढूंढ पाता। इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को दो ऐसी सेटिंग बताऊँगा। पहली सेटिंग के अंदर चोर आपके फ़ोन को स्विच ऑफ़ नहीं कर पाएगा, उसको बस ऐसा लगेगा कि आपके फ़ोन को उसने बंद कर दिया है, स्विच ऑफ़ कर दिया है, लेकिन आपका जो फ़ोन है स्विच ऑफ़ नहीं रहेगा। बैकग्राउंड में आपके फ़ोन में जितनी भी सेटिंग है, आपका जो इंटरनेट है, सब कुछ काम करता रहेगा। क्योंकि आजकल जो चोर होते हैं सबसे पहले आपके फ़ोन को स्विच ऑफ़ ही करते हैं, क्योंकि आजकल हमारे फ़ोन से सिम निकालना काफी मुश्किल हो गया है। पहले तो एक तो, एक तो कवर होता है, दूसरा उस सिम को निकालने के लिए पिन चाहिए होता है, जो कि चोर तो अपने पास लेके घूमेगा नहीं ना, तो इस कारण सबसे पहले वो आपके फ़ोन को स्विच ऑफ ही करता है। इसलिए ये सेटिंग अगर आप अपने फ़ोन में कर लेंगे तो ऐसे में अगर चोर आपके फ़ोन को स्विच ऑफ करेगा तो उसको बस लगेगा कि आपका फ़ोन बंद हो गया है, लेकिन बैकग्राउंड के अंदर आपका जो फ़ोन है वो चालू ही रहेगा। साथ ही में दूसरी जो सेटिंग है, सेटिंग का इस्तेमाल करके अगर चोर कहीं पर भी आपके फ़ोन को चोरी करके ले जाता है तो ऐसे में आपके फ़ोन की जो बैटरी परसेंट है, जो आपका location है, जो आपका लाइव location है, सब कुछ आपके फ़ोन पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। साथ ही में जो चोर की फोटो है वो भी आप सभी को दिखाई दे जाएगी। तो ऐसे में ये सेटिंग अगर आप अपने फ़ोन में पहले से करके रखेंगे ना तो आप सभी का काफी फायदा होने वाला है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि आखिर ये जो सेटिंग है आप अपने फोन में कैसे करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो आपको वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। इसके बगल में आप सभी को घंटी के ऊपर क्लिक करके ऑल के ऊपर आप सभी को सेट कर लेना है। इसके बाद आप सभी को इस वीडियो के कमेंट में जाके आप सभी को छोटा सा कमेंट भी लिख देना है। तो कमेंट में आप सभी को लिख देना है anti-theft, इस तरीके से यहाँ पर आपको एंटी लिख देना है और एंटी लिखने के बाद यहाँ पर आपको थेफ्ट लिख देना है। तो इस तरीके से आपको थेफ्ट भी लिख देना है, फिर आप सभी को लिख के सेंड कर देना है। अब जैसे ही आप ये कमेंट में लिख के सेंड करते हैं तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि आखिर आपको अपने फोन में कौन सी सेटिंग करनी है। जिस सेटिंग को करने के बाद अगर चोर आपके फोन को स्विच ऑफ करेगा तो बस उसको ऐसा लगेगा कि उसने आपके फोन को स्विच ऑफ कर दिया है, लेकिन हकीकत में आपका जो फोन है स्विच ऑफ नहीं होगा, आपका फोन जो है बैकग्राउंड में काम करेगा। साथ ही में वो आपके फोन को चोरी करके जहां पर भी ले जाएगा ना तो उस जगह की लाइव location आप अपने किसी भी दूसरे फोन में कहीं से भी देख सकते हैं और पुलिस को जाके बता सकते हैं। उसके बाद पुलिस उस बंदे को वहां से उठा लेगी और आपका फोन आपको चुटकियों में घंटों में ही मिल जाएगा। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि आखिर आप सभी को अपने फोन में कौन सी सेटिंग करनी है। तो ये जो सेटिंग है, सेटिंग के बारे बताने से पहले सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूं कि ये जो सेटिंग है काम कैसे करता है। तो मान के चलिए आपका फ़ोन चोरी हो गया या फिर मेरा फ़ोन किसी चोर ने चोरी कर लिया, उसके बाद चोर सबसे पहले मेरे फ़ोन को यहाँ पर पावर बटन को दबाएगा और यहाँ पर स्विच ऑफ करने के लिए पावर ऑफ के ऊपर क्लिक कर देगा। अब जैसे ही वो पावर ऑफ के ऊपर क्लिक करेगा तो यहाँ पर मेरा फ़ोन उसे दिखाई देगा कि स्विच ऑफ हो चुका है, लेकिन मेरा फ़ोन यहाँ पर स्विच ऑफ नहीं हुआ है, बैकग्राउंड में काम कर रहा है। अब यहाँ पर दोस्तों मेरा, मेरे फ़ोन में जो इंटरनेट है वो भी काम करेगा, सारी जो मैंने सेटिंग किया है वो भी काम करेगा। अब ऐसे में मेरा फ़ोन अगर स्विच ऑफ रहेगा ना थोड़ी देर में, तो मेरे फ़ोन की जितनी भी location है, मेरे फ़ोन की जो बैटरी है, चोर की जो फोटो है, वो सब कुछ मेरे ईमेल पे, मेरे एसएमएस पे पहुंच जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर इसे खोलने के लिए अगर ये चीज़ अगर आप टेस्ट करना चाहते हैं तो इसे अगर आपको खोलना होगा तो पावर ऑन करेंगे तो फ़ोन ऑन नहीं होगा। इसको खोलने के लिए आप सभी को अपने चार्जर से अपने फ़ोन को इस तरीके से कनेक्ट कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही आप अपने फ़ोन को चार्जर से कनेक्ट करेंगे ना, उसके बाद आपको निकाल देना है और आप सभी को पावर बटन को दबा के चेक करना है। अब जैसे ही आप पावर बटन को दबा के चेक करेंगे तो आपका जो फ़ोन है ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से ये जो सेटिंग है काम करता है। इसके बाद दोस्तों आपका जो फ़ोन है चुपके से, मतलब आपके नंबर पे, किसी खास नंबर पे जो भी नंबर आपने सेट किया होगा उस नंबर पे आपके फ़ोन की location, आपके फ़ोन की जो बैटरी परसेंट है वो उस बंदे को सेंड कर देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी मेरे फ़ोन में एसएमएस पैक नहीं है तो यहाँ पर ये मैसेज सेंड नहीं हुआ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं location के ऊपर क्लिक करके आपके दूसरे फ़ोन में location आ जाएगा, जो भी नंबर आपने मतलब सेव किया होगा। उसके बाद उस location के ऊपर क्लिक करके आप अपने दूसरे फ़ोन से अपने चोरी हुए फ़ोन को आराम से ट्रैक कर सकते हैं। तो काफी अच्छी सेटिंग है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि ये जो सेटिंग है आप अपने फ़ोन में कैसे करेंगे। तो ये जो सेटिंग है अपने फ़ोन में करने के लिए आप सभी को अपने फ़ोन में ये वाली एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। इस एप्लीकेशन का लिंक आप सभी को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर मिल जाएगा। तो लिंक के ऊपर क्लिक करके आप सभी को इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। अब डाउनलोड करने के बाद जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो अगर आपको ये साइनअप करवाएगा तो आप साइनअप कर लीजिएगा। साइनअप करने के बाद यहाँ पर आप सभी के सामने इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा, जहां पर आपको ये जो Fake Shutdown है ना, इसको आप सभी को ऑन कर लेना है। यहाँ पर लिखा भी गया है कि send location, audio and picture even if your phone is off, ठीक है। तो इसको आप सभी को ऑन कर लेना है। अब जैसे ही आप इसे ऑन करेंगे, कोई भी आपके फोन को यहाँ पर स्विच ऑफ करने की कोशिश करेगा तो यहाँ पर ये फेक वाला जो पावर ऑफ है उसके सामने आ जाएगा, यानी आपका फोन स्विच ऑफ नहीं होगा, बस सामने वाले बंदे को लगेगा कि आपका फोन बंद हो गया है, ठीक है। अब इस ऑप्शन को जैसे ही आप ऑन करेंगे, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूं, इस ऑप्शन को जैसे ही ऑन करेंगे तो चार परमिशन आपके सामने आ जाएगी। इनके ऊपर क्लिक करके इन परमिशन को अपने फोन में आपको अलाउ कर देना है। अब इसके बाद दोस्तों आप सभी को करना क्या है कि जो प्लस का बटन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और प्लस के बटन पर क्लिक करके यहाँ पर आपको किसी नंबर को यहाँ पर सेव कर लेना है, ताकि दोस्तों आपके उस वाले फोन पे एक एसएमएस पहुंच जाए और आपका जो बैटरी परसेंट है, location है, फोटो वगैरह है, वो आप अपने दूसरे वाले फोन से ट्रैक कर सकें। तो इस तरीके से आप इस एप्लीकेशन को यूज करके आप अपने चोरी हुए फोन को या फिर जो खो गया फोन है उसे आसानी से ढूंढ सकते हैं।